हेलो दोस्तों, KK filmy duniya में आपका स्वागत है। तो प्यारे दोस्तों, आज हम Dream Girl 2 की कहानी को एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो कहानी शुरू करते हैं। कहानी की बात करें तो यह कहानी शुरू होती है करम यानी आयुष्मान खुराना से, जो पार्ट 1 में रामलीलाओं में अभिनय किया करता था, मगर अब वह माता की जगराते गाता है। वह और उसका पिता जगदीप यानी अन्नू कपूर अभी भी कर्ज की दलदल में डूबे हुए हैं, मगर साथ है परी यानी अनन्या पांडे और करम उसके प्यार में डूबा हुआ है। इस प्यार के बीच का विलन है परी का पिता यानी जयपाल मनोज जोशी, जिसकी शर्त है कि जब तक करम बैंक बैलेंस के रूप में 25 लाख, अपना घर और एक पक्की नौकरी नहीं ढूंढ लेता, तब तक वह परी से शादी नहीं कर सकता। करम का दोस्त स्माइल मनोज, जो मनोज सिंह है, और उसका पिता जगजीत उसे सोना भाई यानी विजय राज के डांसिंग बार में लड़की बनाकर पैसे कमाने की तरकीब आजमाने के लिए राजी करते हैं, मगर पैसों की जरूरत खत्म ही नहीं होती और करम को पूजा बनाकर अबू सलीम यानी परेश रावल के बेटे शाहरुख यानी अभिषेक बनर्जी संग शादी करने तक पड़ जाती है। अबू सलीम के घर में उसका सौतेला बेटा सोकिया यानी राजपाल यादव पूजा के प्यार में पड़ जाता है। तो अबू सलीम की रंगीन मिजान बहन जुबानी यानी सीमा पाहवा करम से शादी करना चाहती है, जबकि जुबानी पहले से शादीशुदा है सोना भाई से। मगर सोना भाई तो अपने डांस बार में काम करने वाली पूजा पर ही लट्टू हो चुका है। इन किरदारों में पूजा और करम को लेकर जो कंफ्यूजन पैदा होता है वही हास्य के फवारे छोड़ता है। अब करम पूजा की सच्चाई को कब तक छिपा पाता है? क्या वह पैसों का जुगाड़ परी से शादी करने में कामयाब हो पाता है? ये कहानी जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। तो दोस्तों, आपको मैंने थोड़ी कहानी एक्सप्लेन कर दी है, बाकी आपको मूवी ज़रूर देखनी पड़ेगी और हंसते हुए ठहाके भी ज़रूर लगाने पड़ेंगी। तो दोस्तों, यदि आपको मूवी अच्छी लगेगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं न्यू मूवी के साथ, तब तक के लिए बाय।